विछले लेक्चर में हमने कुछ टूल्स के बारे में स्टार्ट किया था कुछ टूल्स हमने एक्सप्लोर किये और इस लेक्चर में भी हम कुछ मजीद टूल्स के उपर बात करेंगे आपने नोट किया होगा कि प्रीमेर से ये थोड़े से डिफरेंट हैं टूल्स कुछ टूल्स शुरू वाले बिल्कुल सेम थे और उसके बात आगे जाके आपके पास थोड़े से कंप्लिकेटिड हो गए हैं अभी इसमें हम फर्दर टूल जिसमें ब्रश टूल है क्लाउन टूल है और उसके लावा और भी कुछ टूल्स हैं उनके बारे में देखते हैं last lecture में हमने इन सारे tools के बारे में देखा shapes वगारा इसमें शामिल है pen tool तक हमने explore कर लिया था मुझे अमीद है कि आपने इसकी practice की होगी और अभी हम further आगे चलते हैं next मेरे पास चो tool है है वह text का tool है text के ऊपर हम आगे भी थोड़ी सी बात करेंगे मैं आपको इस वक फिलहाल tool के ऊपर text बता देता हूं बाकी further इसकी animations कुछ इसके presets बगारा वो further आगे lecture में detail में text के ऊपर बात करेंगे अभी हम text tool को देख लें चो कि हमारे पास बिल्कुल जिससरा प्रीमियर में था tool उस तरह सही है काफी simple भी मैं समझता हूं यह है इस वक्त मैं इस पर click करूंगा और जहां पर भी मैंने text तो लिखा गया है जो कि काफी छोटा है मैं इसको select कर सकता हूं अपने mouse से ड्रैक करके या फिर control-a भी करूंगा क्योंकि इसको मेरे पास text के लिए ही select है और उसके बाद मेरे पास यहां पर right पे character के नाम से एक tab है जिसके नीचे इसके fonts और जितनी भी options मेरे पास text में हो सकती है उसकी further variation या फिर उसका size मैं उसके colors के साथ भी कुछ play around कर सकता हूं मुझे color pick करना हो maybe green मैं यहां से वो pick कर सकता हूं अपनी पसंद का और इसको फिर मैं ok कर सकता हूं और further यह मेरे पास जिसतरा layer ही add है तो जिसतरा से प्रीमियर में हम करते रहे हैं उसी तरह से इसकी सारी alignment है positioning है या कोई transition effect वगारा कुछ भी आपने इसके उपर लगाना है तो वह आप उस तरीके से लगा सकते हैं जिस तरीके से आप एक video file में regular video file में लगा सकते हैं आप इस के खराब कर सकता है इसी text के अंदर मेरे पास यहाँ पर वर्टिकल टूल भी है जिसमें text जो है वह इस वक्त इस तरह से वर्टिकल लिखा जाएगा तो इस तरीके से भी आप इसको text को अपने use कर सकते हैं अब हम इनको delete करना चाहें तो delete कर दें क्यूंकि हम आगे next tool पर बात करेंगे और उसके बाद मेरे पास जो टूल है वह brush टूल है आप में से जिन लोगों ने भी Photoshop यूज़ कियो होगा उसमें भी यह बड़ा common tool है शौट की इसकी control भी है अगर इसको मैं यहां से select करूँ और उसके बाद मैं अगर अपने brush के यहां पर tap में आऊ यहां पर तो आप देख सकते हैं कि इस window के नीचे brush की settings मुझूद है brush की types हैं कुछ इसके size हैं और further और चीज़ आप देख सकते हैं कितना आपको उसका angle कितना आपको उसकी hardness कितना आ कर लूँ जिस तरह कि मैंने यह select कर लिया और आप देख सकते हैं कि इस वक्त मेरे पास यहां पर brush apply नहीं हो रहा उसकी बच्छा यह कि brush चो apply होगा वह directly आपका composition के अंदर apply नहीं होगा उसके लिए आपको उस specific asset के ऊपर बेश्यक वो वीडियो हो या फिर स्टेली में जो उ आगया है control press करूँ और left click mouse का मैं उसको left पर drag करूँगा तो उसका size चोटा हो जाएगा और right पर drag करूँगा तो उसका size बड़ा हो जाएगा मेरे पास यहां पर brush के नीचे एक और window है paint की और उसमें further इसके color बगार की मेरे पास option है कोई भी color मैं इसको select करना चाहूँ मेरे पास यहां पर option है मैं इसकोई जान के कोई ऐसा color लेता हूँ जिसका brush आपको वाज़े नज़र आए आप देख सकते हैं इसको मैंने यहां पर brush tool apply किया है और उसने उसको full brush नहीं किया क्योंकि इसवक्त जो है वो paint यहां पर इसका blending mode में overlay हुआ हूँ है इसको मैं undo करता हूँ और by default यह आपके पास वैसे normal होता है और normal as it is इसको apply करेगा कुछ इस तरह से कि आप देख रहे हैं कि बिलकुल ही उसने उसके उपर उसको brush कर दिया है इसको हम undo करते हैं और अगर हम different blending mode try करें तो जिस तरह overlay है तो आप देख सकते हैं कि इस वक्त मैं यहां पर कर रहा हूँ overlay mode है इस वक्त आपके पास purpose थोड़ा सा different हो गया जो आपने बिलकुल उपर brush करना था उस तरह से नहीं लेकिन आपके पास यह पूरा brush apply हो गया और further आप अपने timeline पर इसको इस तरह देख सकते हैं कि इस वक्त अगर आप इसका इस तरीकित है चाहरे थे तो आप इसको कर सकते हैं जहां पर आपका CTI होगा और जो effect यह जो टूल आप apply करेंगे तो वह basically वहां से ही उसको शुरू करेगा इसको हम further इस तरह देख सकते हैं क अगर हम effect में गए paint में गए और मेरे पास यह इसको मैं zoom करता हूं थोड़ा सा बिल्कुल जो यह चोटी सी timeline है यह यहां से शुरू हो रहा है अगर आप चाहते हैं क्लिप के बिल्कुल शुरू से होता और आपकी इस वक्ति वहां पर नहीं था तो आप इसको further पकड़के इ और अगर आपको यह brush का impact यहां तक ही चाहिए था तो यहां पर यह brush मेरे पास add है तो इसको आप यहां से यहां तक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि इस वक्त मेरे पास तो उसका impact भी specific जगह तक हो सकता है आपको लग रहा हो कि अभी आपने brush किया था और अभी तो यहां पर कुछ भी नजर नहीं आ रहा तो आपको इसकी further properties में जाके देखना है जिससे यह अभी effect के अंदर fall करता है और यहां पर मुझे यह नजर आ रहा है आप इसको यहां से track करके पूरे पर apply कर सकते हैं और अगर आपने इस effect को delete करना हो आप यहां से इसको delete कर सकते हैं बेश्यक आप चाहें तो effect को select करें और delete press करें तो सारे effects delete हो जाएंगे अगर आपको specific जिस तरह पेंट की category में fall करता है इसको delete करना हो तो आप यहां से इसको delete करेंगे तो इस व और बेसिकली यह क्या करता है यह आप जो एरिया उसको क्लोन करना चाहते हैं या पर उसको आप डूबली के या उसकी कॉपी करना चाहते हैं उस स्पेसिफिक एरिया को सेलेक्ट करके आप उसकी दूसरी जगह जिस जगह पर आप अपनी डिजायर जगह पर जाके उसको क्लोन कर सकते हैं, मिसाल के तोड़ पर यहां पर मेरे पास empty space है और मेरे पास यहां पर यह जो area है, इसको मैं चाहता हूं कि यहां पर यह clone हो जाए, तो यहां से मेरा clone tool select है और इसी तरह से मुझे again इसको double click करना होगा, क्योंकि मैं directly composition पर इसको भी apply नहीं कर सकता, अब आप देख रहे है, clone tool के साथ ही आपके पास यह शेप बनीवी है, आपका जो icon जो cursor है इस वक्त, उधर भी brush जिसा ही आपके पास add है, क्योंकि इसने अभी भी area की selection करनी है, आप चाहें तो इसको यहां से भी change कर सकते हैं, और उसी ही साब से आपका यह control के साथ right और left pen करने से, इसका size बड़ा छोटा हो सकता है, हम कोशिश करेंगे कि हम इसको थोड़ा सा इस तरह का soft round ही रखें, ताके selection हमारी बिल्कुल accurate उस तरह से ना हो, क्योंकि जो हम clone करेंगे, वह पर हमें थोड़ा सा feel होगा, clone tool मैंने select किया हुए, मैं यहां पर alt press अब मैं जिस जगा पर उसको clone करना चाहता हूँ, मैं वहां पर simple click करूँगा और आप देख सकते हैं, कि इस वक्त वो same area और आपको छोटा सा इस वक्त माउस उस area पर भी नज़र आ रहा होगा, जहां पर जहां से हमने select किया था, ताकि आप दोनों तरफ नज़र रख सकते ह भी कोई area ऐसा बाहर तो नहीं हो रहा, और आपने same इस चीज़ को clone कर दिया अपने right पार पर, यह तो इस वक्त काफी simple भी था क्योंकि यहां पर पानी का color blue है और अच्छे तरीके सा आपने इसको blend कर दिया, अगर मैं चाहूँ तो और areas पर भी कर सकता हूँ, अगर मैं यहा यहां पर आप देखें कि यह पहार और उन areas को वो further clone कर रहे है और जहां पर यह चोटा सा मेरे पास यह plus का sign है, तो basically वो area वो वहां पर clone करते जा रहे है, तो यह बड़ा जबदस टूल है, बड़ा ही इसका जबदस impact होता है और अगर मैं इसको यहां से इस वक्त आफ इसको off करके आप देख सकते हैं, पहले original यह था और clone टूल से रहे यूज करने के बाद मेरे पास कुछ इस तरह से वो बन गया, तो जैसे जैसे आप यूज करते जाएंगे, आपके control बेतर होगा और आप smartly इसको फिर यह tools apply करके further इनको मजीद realistic भी बना सकते है, और इसके बाद जो मेरे पास tool है, वो eraser tool है, just मैं इसको यहां से select करूँ, control बी इसकी by default short की है, और जिस तरह से इसका नाम है, यह बिल्कुल यही काम करता है, कि यह erase करता है, यह भी आपकी composition पे apply नहीं होगा, अगर आप composition पे apply करेंगे, बेशे का आपने tool select किया है, वो composition को move कर देगा जो कि हमें ऐसा नहीं करना, यह भी apply होगा, आपको इसी तरह ना clip को double click करना होगा, जिस clip पे आपको apply करना है, और अब भी आप देख सकते हैं कि इसको मैंने यहाँ पर click और drag करना शुरू किया, तो इतना area मेरे पास erase हो रहा है, उस पूरी file में से, और यह पीछे मेरे पास black show कर रहा है, वैसे तो normally यह transparent इसको कर रहा है, और इसको check करने के लिए मेरे पास यहाँ पर option है, transparency grid on करने की, अगर मैं इसको click करूँगा, तो आप देख सकते हैं इस पर, कि यह जो मेरे पास पीछे checker board आया हो है, तो basically यह transparent layer है, और इसके पीछे कोई भी image, कोई भी element, कोई भी video आप डालना चाहते हैं, तो वाप इसको डाल सकते हैं, जो area erase हो रहा होगा, और नीचे layer में जो भी चीज होगी, वो आपको इसकी जगा पे नजर आनी शुरू हो जाएगी, और आपने देखा होगा, photoshop जो use करते हैं, उसमें भी बिल्कुल एची तरह ही होता है, और य areas में आपको easily नजर आ रही है, और further आपकी कोई भी adjustment हो, वो आप कर सकते हैं, क्योंकि ये आपने करते ही रहनी हैं चीजे इस तरह के जहां तक आपको अपनी final look जो है, जो आप बनाना चाहते हैं, वो achieve न हो जाए, जिस तरह भी तो हमने ये बिल्कुल random footage रख दिये, लेकिन आप जब इसको कर रहे होंगे, आप अपने proper footage, proper assets को use करके आप इस पे काम कर रहे होंगे, तो ये काम है Eraser Tool का और इसके बाद अगर मैं इस वक्त Eraser Tool यहां से delete करना चाहता हूँ, तो मैं अपने effects में जाओंगा, paint के अंदर ही ये सारे fall कर रहे हैं, और ये मेरे पास सारे Eraser करके delete कर सकता हूँ, तो आप देखें, इस वक्त को बिल्कुल delete हो चुके हैं, ये side पर आपको कुछ नजर आ रहा है, हमारी position भी थोड़ी सी disturb हो चुकी है, जिसको हम कोई बात में भी set कर सकते हैं, और इस वक्त जो इसकी position, इस वक्त मैं इसको चाहूँ तो यहां से reset कर सकते हैं, overall values की करने के लिए आपके पास यह reset की option मुझूद है, और इसके बाद मेरे पास जो tool है, वो है roto brush tool, ये बड़ा जबदस tool है selection के लिए, बैसे rotoscopy एक और concept है, जो कि आगे हम आपको थोड़ा सा explain करेंगे, लेकिन इस वक्त जो यह roto brush है, basically वही काम करता है, जो कि आपका photoshop में different selection tools काम करते हैं, बड़ा smartly ये आपकी selection कर सकता है, इस layer को अगर मैं off करूँ और यहां से मैं इस layer के जो इसके नीचे layer है, इसमें मैं अगर कोई selection करना चाहूँ, तो यहां से मैं अपना roto brush tool पकड़ूँगा, और आप देख रहे हैं कि ये basically color range को ही select करता है, तो आपको बड़ी जबदस यहां पर यह color range मिल रही है, आप easily इसको यहां से roto brush tool से select कर सकते हैं, और आपको specific यहां पर पूरा जिस तरह कि हमने shape से किया था, pen tool से उस तरह करने की जरूरत नहीं, अगर तो इसको बहुत अच्छी range मिल रही है, यह smartly खुदी इसको select कर इसको हम डबल क्लिक करेंगे, हमारे पास यहां पर एक और, बो जो layer है, साथ एक और window में खुल गई, यहां पर मैं रोटो brush tool पकड़ा अपना, और अब आप देख सकते हैं कि मेरे पास यह एक, इस तरह से मैं यह line draw कर रहा हूं, और मैं अभी बहुत roughly जल रहा हूं, जिसमे आप देख सकते हैं कि इसको मेरे इसका join किया, और आप यह जो purple line देख रहे हैं इसमें, यह इस वक्त basically area इसने select कर लिया है, अब आप देख रहे होंगे कि इसमें कुछ area इसे भी है जो आपको नहीं चाहिए था, मिसाल के तोड़ पर यह वाले areas, जो darker areas हैं, अब हम इसको त करता क्या है, basically कि यह आपके जो edges हैं, यह उनको refine कर देता है, तो अगर आप इस तरह से यहाँ पर refine edges वाले tool है, और इसको यहाँ पर drag करेंगे, तो आप देख सकते हैं कि इस पर काम कर रहा है, और यह इसने इसकी edges इस तरह से maintain कर दिये, जो कि तोड़ा साइस को soft कर देगा, थोड़ा सा इसको blur कर देगा, इस वक्त आपको यह black and white में नजर आ रहा है, लेकिन जो actual काम हुआ है, वो आप अपने composition में जाएंगे, तो आप देख सकते हैं कि इस वक्त यह जो edges थे आपके, यह थोड़े से smooth हो गए हैं, और इस तरह से आपको edgy, edgy से नजर नहीं आ रहे, sharp से नजर नहीं आ रहे, आप और जगाओं पर भी edges पर इस तरह से काम कर सकते हैं, कि देखेगा, यह भी इसने maintain कर दिया, इसके अलावा जो ऊपर वाला portion था, उस पर भी हम देख सकते हैं, कि यह edges जा रहे थे और उसको, उसने इस तरह से उसको थोड़ा सा soft कर दिया, थोड़ा सा smooth कर दिया, यह आप कहलें, थोड़ा सा blur कर दिया, लेकिन edges आपके properly balance हो गए, और इसके बाद जो मेरे पास tool है, वो puppet position pin tool है, और यह basically आपकी footage को जो भी आपका यहाँ पर asset होगा, उसको यह थोड़ा सा deform करता है, इ इसमें यह pins जो होती है, basically यही इसको help out करती है, अगर मुझे किसी एक area को थोड़ा deform करना हो, थोड़ा सा squeeze करना हो, या और किसी तरह से distort करना हो, तो मैं इसके edges पे, जितना area में ने करना हो, मैं supporting यह pins लगा देता हूँ, ताके इसके बाहर बाहर वाला area deform ना हो, और मैं अब यह center में लगाता हूँ एक pin, तो आप देख सकते हैं कि इस वक्त मैं जब इसको move करूँगा, तो वह exactly उसको deform कर रहा है, आप देखें इसकी shape बिल्कुल इस वक्त change हो चुकी है, और in points से बाहर जाओंगा अगर तो फिर इसको move करेगा, नहीं तो जो proportions है इसकी, वह in pins के set किया, और यहां से इसके हाथ को मैंने इस तरीके से deform कर दिया, अगर मैं in points को छेड़ूँगा, तो वह obviously वह इस एरिया से पहार निकल जाएगा, तो यह totally depend करता है कि आपने किस तरीके से इसको use करना है, further इसके साथ supporting इसके और भी tools हैं इसके अंदर, जो कि puppet pin tools से ही relate करते ह मैं चाहूंगा कि आप इनको explore कीजेगा और जहां जहां पर आप इसको बेतर तरीके से use कर सकते हैं, इसको use कीजेगा, यह tools बहुत important हैं और आपने इनका usage भी देख लिया कि किस तरीके से हम इसको use करते हैं, further जो मेरा final word है in tools के ओपर वो यह ही है कि जब तक आप इनको practically apply न बात करेंगे.